नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha astro jyotish में। आज हम लोग कवर करने वाले हैं कन्या लग्न की kundli में यदि केतु चतुर्थ भाव में बैठे हैं तो क्या फल है। हम ये भी कह सकते हैं कन्या लग्न की kundli में धनु राशि का केतु किस प्रकार का फल देता है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। लग्न से गिनते हैं अगर हम तो यह आता है चतुर्थ भाव, चौथा भाव। चौथे भाव में जब धनु राशि पड़ती है तो किस प्रकार का स्वभाव जातक अपने परिवार को लेकर या अपने घर को लेकर दिखाता है। चतुर्थ भाव उसके भवन को रिप्रेजेंट करता है। याद रखिएगा, दो और चार से कंफ्यूज नहीं होना। दो हमारे कुटुंबी जन, नात, रिश्तेदार, उनको बताता है। चतुर्थ भाव हमारे भवन की बात करता है, हमारे भवन की भव्यता की बात करता है, हमारे वाहन सुख, हमारे माता, जीवन में ओवरऑल सुख, मातृभूमि के प्रति लगाव, मंत्रिमंडल, ये सब चीज़ें चतुर्थ भाव से देखी जाती है। सबके अपने अपने विचार हो सकते हैं। ज्योतिषविद कई कहते हैं कि जीवन में सबसे महत्वपूर्ण भाव आज की दृष्टि से ग्यारहवां भाव होता है। कई ज्योतिषविद कहते हैं कि नहीं, आज के समय पर सबसे महत्वपूर्ण दूसरा भाव है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जीवन में अगर सुख की अनुभूति नहीं कर पाया तो फिर क्या आय भाव करके करेगा और क्या वो धन इकट्ठा करके कर देगा। अगर चतुर्थ भाव मजबूत स्थिति में है तो चाहे उस व्यक्ति को मन मनवांछित फल ना मिलता हो, लेकिन जो उसके लिए सही है वो उसको जरूर मिलता है। क्लियर हो गया? जैसे हमने कुछ ऐसा चाहा कि यार मेरा मेरा विवाह इस महिला से, इस पुरुष के साथ मेरा विवाह हो जाए, तो ये चाहते हैं आपकी एकादश भाव से पूरी हो रही है या नहीं हो रही है। तो आप दुखी हो रहे हैं कि यार इससे चाहा था मैंने, विवाह तो नहीं हुआ है, पता नहीं जीवन में मेरे सुख मिलेगा कि नहीं मिलेगा। लेकिन विवाह जिसके साथ भी आपको हुआ, बाद में जीवन के सारे एक्सट्रीम सुख उससे आपको मिले, क्योंकि ये हमारी बुद्धि से कैसे तय होगा कि जो मैंने तय किया है इसी को मिलने से सुख प्राप्त होगा। तो ये बड़ी अजीब बात है। हालांकि कई जगह ऐसा भी हो जाता है कि आपका एकादश भाव मजबूत है, आपका द्वितीय भाव मजबूत है, आपका चतुर्थ भाव भी मजबूत है। निश्चित रूप से ऐसा होना चाहिए। अगर चतुर्थ भाव मजबूत है तो उसको अच्छे मकान में रहने का सुख कोई रोक नहीं सकता है, उसको निश्चित रूप से मिलेगा। क्लियर हो गया? चाहे वो मतलब झोपड़ी में पैदा हो और चाहे उस बिना घर के पैदा हुआ है, लेकिन अगर चतुर्थ भाव बहुत मजबूत स्थिति में, सर्वष्टक वर्ग में भी उसको अट्ठाईस नंबर मिल रहे हैं, यानी सेटिस्फैक्ट्री उसको मार्क्स मिल रहे हैं सर्वष्टक वर्ग में, मजबूत ग्रह बैठे हैं स्वग्रही होकर, आपको निश्चित रूप से भव्य मकान में रहने का सुख मिलेगा।
अभी यहाँ पर नौ नंबर ये बताता है कि भाई जो भी जातक हैं उनके माँ का स्वभाव बृहस्पति का ये नौ नंबर की तरह है, सही को सही गलत को गलत कहने का मादा रखते हैं। ठीक है, मादा रखते हैं मतलब ये नहीं कि वो जंग करने पर उतारू हैं। बृहस्पति के तो पास जंग का कोई ऐसा काम ही नहीं है। हाँ, वो ये जरूर है किसी राज दरबार में जैसे कोई राजपुरोहित होता है, अगर किसी को फांसी की सजा भी हुई है तो उसको भी वो कहेगा हाँ इसको फांसी पर चढ़ा दो, लेकिन उसका विचार कोई मंगल की तरह लड़ाई करने का ऐसा नहीं है। तो इनकी माता का स्वभाव ऐसा ही होता है, उनको अपने वाणी के लिए बड़ा स्ट्रिक्ट माना जा सकता है, सही बात बोलते हैं वो। अब केतु का यहाँ सिटिंग क्या बताता है? सिट केतु की सिटिंग यह बताती है इस राशि का सपोर्ट है उनको, क्योंकि ये उस भाव के प्रति फिर आदमी उदासीन हो जाता है और मोक्ष वाला एजेंडा ऐड कर देते, तो अकेला बैठा केतु इनके माता श्री के अंदर भी इस प्रकार की भावनाएं जगाएगा। उनको बिल्कुल भी दिखावा करने वाले लोग पसंद नहीं होंगे। जैसे कई बार चतुर्थ भाव में सपोर्टिव राहु आ जाता है, तो ऐसे व्यक्ति के माँ जो हैं बड़े अपने आप को डेकोरम बनाकर रखते हैं और उनके पास क्या बोलते हैं कमाल की डिप्लोमेसी होती है, अपने आप को साजो सवार सवार कर रखना, सजा मतलब श्रृंगार रस का उनको पूरा ज्ञान होता है। इस कंडीशन में क्या है कि व्यक्ति इन विषयों को ज़्यादा महत्व नहीं देना चाहता है। क्लियर हो गया? ठीक है, उनकी पर्सनालिटी है, लेकिन वो इन सारे बहिर्मुखी विषयों को त्यागना चाहते हैं और वो उन सभी व्यक्तियों को ज़्यादा वेटेज नहीं देंगे फिर कि जो संसार में ज़्यादा एक्सपोज करना, इन सब चीज़ों अगर कोई इसका महारत है तो आपकी माता श्री उनको ज़्यादा वेटेज नहीं देना चाहती हैं। क्लियर हो गया? और घर की अगर बात करें, जैसे बृहस्पति इन दो भावों का स्वामी होकर एकादश भाव में बैठ जाए या सप्तम भाव में भी बैठ जाए, तो आदमी अपना घर बनाता है और केतु के प्रभाव के कारण उस घर का कभी भी अहंकार नहीं करता है। उसके मन में ये नहीं आता कि यार मेरे को तो देखो बड़ा अच्छा मकान रहने को मिल गया है, क्योंकि केतु इन सारे देशों दोषों से बचा लेता है। और मकान भी केतु जहीं भी बैठा होगा रहस्य एक उसका विषय रहता ही है। तो अपने मकान में कहीं ना कहीं आपने पूजा करने के लिए एक निश्चित जगह बनाई है जहां आप निश्चित रूप से समय निकाल कर बैठते हैं पूजा घर में। और केतु का यहाँ बैठना ये भी बताता है कि आपके जो वाहन हैं और आपका जो मकान है, आप दूसरों से भिन्न रखना चाहते हैं, दूसरों से गुप्त रखना चाहते हैं, यानी कोई इसमें बहुत ज़्यादा ऐसे लोग अपने मकान में ज़्यादा चटक कलर नहीं कराना चाहते हैं, उनको गुप्त रखना चाहते हैं, लाइट रखना चाहते हैं उनको, क्योंकि आपको पता है केतु का स्वरूप कैसा है। केतु को ज्ञान है लेकिन कभी केतु उस ज्ञान का बखान नहीं करता है, अवधूत की तरह माने जाते हैं। दिखने में हो सकता है रूप देखकर आपको लगे यार इसको ज्ञान होगा, नहीं हो सकता है। मतलब लंबे नाखून है और ऐसा लगा है कई दिनों से नहाए नहीं है, मैले कुचैले कपड़े पहने हुए, लेकिन उनको ज्ञान बहुत है, उनको वो हमेशा ही मोक्ष के लिए तन्मय रहते हैं। इस प्रकार की विचारधारा रहती है व्यक्ति के अपने भवन को लेकर भी। जीवन में उसके भवन का उसको पूर्ण, जैसे आपने देखा कई बार कोई, जैसे मान लीजिए बृहस्पति अभी उच्च होकर यहाँ बैठ गया, तो कई ऐसे लोग हमने देखे हैं जो करोड़ोंपति हैं लेकिन कभी भी अपने मकान को लेकर दिखावा पसंद नहीं करते हैं। पता लगा वो चार चार पाँच पाँच साल में अपने घर पे रिपेयर वर्क ही नहीं कराते हैं, वाइट वॉश नहीं कराते हैं। आपको लगता है यार कैसा व्यक्ति है ये, लेकिन ये सही मायने में उनकी क्वालिटी कही जा रही है, कारण वो इन सारे दोषों से बचे हुए हैं। तो ये एक एडवांटेज बन गया उनके लिए। तो ये ध्यान रखना है, केतु को इस मामले में कई लोग डिसएडवांटेज मान लेते हैं कि यार ये तो साफ सफाई नहीं रख रहा है, वो बात नहीं है। इनकी बुद्धि और इनकी आत्मा इसके लिए एकदम आ, ये रियलिटी की बात करना चाहते हैं। कहते हैं भाई हमने दो चार अतिरिक्त टाइलें लगवाकर या दो चार अलग चटक रंग करवाकर किसको खुश करना है, हम रियलिटी के ना, आप घर पे जाएं, आप इनके घर के अंदर देखें, हर वो चीज़ आपको मिलेगी जो जीवन में सुविधा देने वाली है। लेकिन आप इनसे ये एक्सपेक्ट करें कि ये एक्सपोज भी करें उस चीज़ का, वो एक नहीं करेंगे। अपने घर को लेकर एक्सपोज नहीं करेंगे। अपने इनकी माता श्री भी उसी स्वभाव को आ, उसकी उसी की पुष्टि करते हैं उस स्वभाव की। चतुर्थ भाव हमारे एजुकेशनल इंटरेस्ट को भी बताता है, हमारे एजुकेशनल एबिलिटी की बात करता है। बृहस्पति जैसा प्लैनेट जब उसकी मूल त्रिकोण राशि यहाँ पड़ती है तो फिर कहना ही क्या, और उसका स्वामी अगर मजबूत स्थिति में है तो आदमी के एजुकेशन एबिलिटी बड़ी कमाल की होती है। और केतु के कारण वो कभी, देखिए एजुकेशन में तो आदमी दिखावा ना ही करे तो अच्छा है, क्योंकि अगर एजुकेशन जैसी फील्ड में वो दिखावा करेगा तो फिर बात नहीं बनेगी। ठीक हो गया। तो ये आ, कई मामले में अच्छा माना जाता है। जैसे अगर यहाँ केतु बैठा है तो उसका अर्थ क्या है, राहु यहाँ बैठा है। राहु आपके कर्म क्षेत्र में आपको जबरदस्त डिप्लोमेट बना देगा। कितना फर्क आ रहा है। आप रियलिटी में एकदम आ, साधु तुल्य व्यक्ति कहे जाते हैं, लेकिन जब आप ऑफिस में आपके आते हैं तो नीति का सही उपयोग करना आपको आता है। क्लियर हो गया। दशम भाव तो बना ही इस चीज के लिए। ऑफिस में एकदम सरल हृदय रहकर चलना कठिन है, तो जिस चीज का जहां उपयोग होना चाहिए वहां उपयोग यहां परफेक्ट मिल रहा है।
क्लियर हो गया। और चतुर्थ भाव हमारे हृदय को बताता है। जब आदमी के हृदय में इस प्रकार का कॉम्बिनेशन बनता है, बृहस्पति का ग्रह हृदय में बैठे हैं, केतु बैठा है, तो सरल हृदय, लेकिन केतु के सामने वाले भाव में राहु बैठा है तो वो सरल हृदय व्यक्ति नीति का कहाँ सदुपयोग करना है, कहाँ डिप्लोमेट होना है, वो भी जानता है। क्लियर हो गया। अब जैसे इसको हम रिवर्स कर देते तो गड़बड़ हो जाती, राहु यहाँ बिठा देते, केतु यहाँ बिठा देते। कहते हैं यार घर में तो ये बहुत ज़्यादा लोगों से ऐसे अपने लोगों के साथ दिखावा करता है, झूठ बोलता है, ऑफिस में ये कुछ ऐसा लगता है जानता ही नहीं है, कुछ पता नहीं है, एकदम सरल हो जाता है। ये उल्टा है बाय डिफॉल्ट। ठीक है, आप किसी किसी को ये, हालांकि कई बार ये भी एक खूबी मानी जा सकती है, क्योंकि जब ग्रंथ शुरू करते हैं आपको ये भृगु सरल पद्धति, भृगु संहिता, तो साफ साफ कहते हैं भाई आप कोई भी kundli लें तो कभी ये ना कहें कि यार ये व्यक्ति क्यों धरती में भगवान ने पैदा कर दिया, ये तो बहुत ज़्यादा दोष के साथ जिंदगी। कोई भी kundli खराब नहीं होती है, कोई भी प्लानिटरी कॉम्बिनेशन खराब नहीं होता है। हमारे द्वारा रचित, हमारे द्वारा बनाया गया प्रारब्ध हमारे सामने है, स्वीकार करें। तो कुल मिला के केतु ये बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं। अब हम यहाँ पर दृष्टियों की बात करते हैं। एक दो तीन चार पाँच, केतु एक अग्नि तत्व राशि में बैठकर दूसरी अग्नि तत्व राशि में नजर बनाए हुए हैं। तो जब कभी भी, इससे पहले जब हमने राहु की प्लेलिस्ट लगाई थी तो हमने ये देखा था कि जब राहु यहाँ बैठते थे तो आपके जो भी अग्नि से संबंधित, इलेक्ट्रिसिटी संबंधित विषय होते थे वो कमज़ोर हो जाते थे। घर में इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस का ख़राब होना, ये सब तब होता है जब हमारी अग्नि तत्व राशि, क्योंकि एक राशि में बैठेगा तो तीनों अग्नि तत्व राशि को प्रभावित कर लेगा, और अगर राहु कहीं जल तत्व राशि में बैठ जाए तो तीनों जल तत्व राशि को प्रभावित कर देगा, एक्सेप्ट कर्क राशि, क्योंकि कर्क राशि में ये नीच का हो जाता है केतु, तो वहां पर राहु फिर सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट देते हैं। लेकिन ये जरूर ध्यान रखना है कि जल तत्व राशियों को प्रभावित होने का मतलब आदमी के घर पे जो भी कहीं पानी रखेगा या घर में कोई ऐसी जगह है वहाँ सीलन आ जाएगी, वहाँ फंगस लग जाएगा। और अगर अग्नि तत्व राशि में दिक्कत है तो आग आग से नुकसान, इलेक्ट्रिसिटी से नुकसान, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस से नुकसान, ये सब चीज़ें होती हैं। इसी प्रकार से जब केतु आपकी पृथ्वी तत्व राशियों और आपके वायु तत्व राशियों में प्रभाव डालते हैं तो फिर वो मटेरियल गेन को, इन सारे विषयों को कमज़ोर कर देते हैं। क्लियर? केतु यहाँ बैठकर अब दूसरी अग्नि तत्व राशि मेष राशि में नज़र बनाए और अकेला अगर दृष्टि मार रहा है ये कुजवत केतु, तो इस राशि में सपोर्ट ही करता है। आठवां भाव वैसे भी गुप्त विद्याओं का है, अकल्ट का है, तो आदमी गुप्त विद्याओं के प्रति बड़ी आकर्षित होता है। चार आठ बारह मोक्षा हाउस कहे जाते हैं। और जब केतु जैसा प्लैनेट फेवरेबल हाउस में या फेवरेबल राशि में बैठकर यहाँ आता है तो निश्चित रूप से जो मोक्षा वाला पार्ट है आपका बहुत ज़्यादा बलशाली हो जाता है। जीवन में आपका अंतिम समय बड़ा सेटिस्फाई रहता है कि यार हाँ, मैंने जीवन में जो मेरा लक्ष्य था उसको मैंने हासिल किया है। क्लियर होगा। घर में भी पूजा पाठ, मेडिटेशन में लगे रहना और कोई ऐसा मेंटर भी उसको कुछ इस प्रकार के कुंडलिनी जागरण और सप्तशक्ति चक्र, क्योंकि इसको माना जाता है आपके मूलाधार चक्र का केंद्र माना जाता है अष्टम भाव। जिसका अष्टम भाव मजबूत होता है वो अपने मूलाधार चक्र को इनिशिएट करने में कामयाब हो जाता है, क्योंकि जब कभी भी आप योग में बैठते हैं तो आप उस चक्र को, उस शक्ति को ऊपर उठाना चाहते हैं। वो तभी होता है जब व्यक्ति के एनस या गुदा द्वार में शुचिता रहती है, शुद्धता रहती है। इसीलिए कहा जाता है सातवें और आठवें भाव को शुद्ध रखो। कोई भी व्यक्ति सिद्धि चाहता है तो सबसे पहले यही कार्य करें, रिलेशनशिप में पत्नी व्रत या पतिव्रता धर्म का पालन करें। अगर ऐसा नहीं कर सकते फिर आपके लिए कोई मेडिटेशन का महत्व नहीं है, उसका फायदा मिलने वाला नहीं है आपको। ठीक है, तो केतु ये अच्छी दृष्टि है। मंगल की स्थिति अगर मजबूत है, मंगल जैसे यहाँ का स्वामी एक्सेल्ड करके यहाँ पंचम भाव में आ जाए तो निश्चित रूप से बड़े अच्छे परिणाम होंगे। ससुराल पक्ष जो होगा वो ये ससुराल पक्ष को रिप्रेजेंट करता है, और एक नंबर का यहाँ मतलब है ससुराल पक्ष अनुशासित है, डिसिप्लिन्ड है, और उससे कहीं ना कहीं आपको जमीनी फ़ायदा भी हो सकता है। जमीनी फ़ायदा यानी लैंड, क्योंकि भूमिपुत्र कहे जाते हैं, मंगल भूमिपुत्र कहे जाते हैं, और केतु का भी यहाँ दृष्टि पड़ रही है तो जमीन से फ़ायदा। और केतु की दृष्टि से ये इस हाउस को भी, हालांकि मुख्य रूप से यहाँ केतु बैठते हैं वो उन चीज़ों को हाइड करना चाहते हैं, लेकिन केतु की दृष्टि अष्टम भाव में भी पड़ रही है तो कहीं ना कहीं वो वाली प्रवृत्ति रहती है, इस चीज़ को लेकर दिखावा ना करना, ये सब चीज़ें रहेंगी। सपोर्टिव है, बलशाली है इनका ससुराल पक्ष अगर मंगल बैठा है, लेकिन ये लोग उस चीज़ को ज़्यादा लोगों में बयान करना, बार बार बोलना, इस चीज़ से बचते हैं। और क्या बताता है केतु की दृष्टि ये भी बताती कि जातक का संवाद कम रहता है, वैसे ससुराल पक्ष से बातचीत कम रहती है, लेकिन ससुराल पक्ष के साथ सौ प्रतिशत इनके संबंध बन। जैसे मान लीजिए इनके पार्टनर की जो kundali हो, उन, उनकी kundali में कह रहे भाई उनकी kundali की मदद से ये बना कर रखते हैं, क्योंकि वो अपने घर से बातचीत हमेशा रखती हैं। तो इनके कम बोलने से भी कोई ससुराल पक्ष अलग हो जाए, दूर हो जाए, ऐसा नहीं है। अगर किसी महिला की kundali है तो फिर तो कहना ही क्या, क्योंकि महिला की kundali के लिए ससुराल ही उसका घर है। तो ये इस ये बहुत बड़ा फ़र्क है। जब कभी भी आप kundali देखेंगे तो अगर महिला की kundali आप देख रहे हैं किसी, तो ये जरूर देखिए कि जब ससुराल पक्ष जहाँ वो रह रही है अभी, अगर विवाह इसका हो गया है तो ये मजबूत बहुत ज़्यादा होना चाहिए, बजाय कि उसके चतुर्थ भाव का मजबूत संबंध बनाना, उसका ये भाव बहुत मजबूत होना चाहिए। ससुराल पक्ष के साथ संबंध उसके अच्छे होने चाहिए, अष्टम भाव की मजबूती से देखना है उसको, क्योंकि पुरुष के लिए ससुराल पक्ष में जाना कभी कभी है, महिला को तो वहाँ रहना ही है, जिंदगी व्यतीत करनी है वहाँ पर, तो ये जरूर विचार करना है उसको। और केतु की दृष्टि ये भी बताती है कि कहीं ना कहीं अष्टम भाव हमारे जीवन में गुप्त प्राप्तियां कराता है, तो गुप्त प्राप्तियां अचानक फ़ायदा देगा, लेकिन आप उसके लिए बिल्कुल भी एफर्ट नहीं करते हैं। ऐसे लोगों को कहीं ना कहीं इंश्योरेंस करवा के रखने चाहिए, उनसे फ़ायदा होगा इनको निश्चित रूप से। आ, किसी की मृत्यु से होने वाले फ़ायदे अष्टम भाव से देखे जाते हैं, तो ये इस प्रकार के फ़ायदे की बात करता है जिसके लिए आप बिल्कुल भी तैयार नहीं हैं, मतलब पॉजिटिव एंगल में। पाँच छः सात, सातवीं दृष्टि को हम काउंट नहीं कर रहे हैं। आठ नौ, नौवीं दृष्टि से केतु बारहवें भाव में नजर डाल रहे हैं, तीसरी अग्नि तत्व राशि यानी सिंह राशि। तो सिंह राशि में भी केतु की दृष्टि यहाँ अच्छी मानी जाती है, और बारहवें भाव में दृष्टि ये बताता है कि आदमी का जो व्यय रहेगा, आदमी अपने घर को लेकर कहीं ना कहीं कुछ व्यय करेगा, समाज में उसकी प्रतिष्ठा ही बढ़ेगी उस व्यय से, क्योंकि केतु को उस राशि का सपोर्ट, फुल सपोर्ट मिल रहा है। और केतु से संबंधित जो भी व्यय होते हैं वो कभी भी खर्चा इसलिए नहीं करता है कि उसको बहिर्मुखी होना है, उनमें लिप्त होना है, वो जानना चाहता है उन विषयों को। दोनों में देखिए बहुत फ़र्क है, मैंने भी पैसे खर्च करे हैं, उसने भी पैसे खर्च करे हैं, लेकिन हो सकता है मेरा मानना कुछ और दृष्टि से है, मैंने लिया जबकि सांसारिक विषय में मैंने खर्च किया पैसा। तो ये ध्यान देना, इसकी होम डेकोरेशन इसने चेंजेस कराए हैं कुछ कुछ अलग बुद्धि से कि मैं मेडिटेशन कर सकता हूँ, या मैंने कुछ ऐसा पढ़ा था कि यहाँ इस प्रकार का पिरामिड बनाया जा सकता है, वो ध्यान के लिए उसने पैसा खर्च किया है। राहु का पैसा खर्च करना कुछ और, कहता नहीं नहीं ध्यान छोड़ो, लुक बढ़ाओ मकान का ज़बरदस्त। तो ये एक अंतर है जो आपको समझना चाहिए, ठीक है। बारहवें भाव में केतु जैसा प्लैनेट का होना हमेशा अच्छा माना जाता है, और अगर सपोर्टिव राशि में हो तो कहना ही क्या। हालांकि मैंने पहले भी आपको कई बार बता लिया कि जब कभी भी बारहवें भाव का नाम लिया जाएगा या किसी भी भाव का नाम लिया जाए, ये जरूर देखें आप कि राशि का सपोर्ट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। अभी राशि का भरपूर सपोर्ट मिल रहा है उसको, तो जीवन के अंतिम समय में भी वो बड़ा सेटिस्फाई रहता है जातक। क्लियर हो गया। विदेशी लोगों के साथ, फॉरेन लैंड के साथ ये ज़्यादा वार्तालाप तो नहीं करता है, ज़्यादा बातचीत तो नहीं करता है, कम बोलता है, लेकिन कोई डिसएग्रीमेंट नहीं है कि भाई आपको मैं छोड़ रहा हूँ, त्याग रहा हूँ। इतना होने के बाद भी वो लोग उनका साथ देते, क्योंकि फॉरेन लैंड, फॉरेन पीपल संबंधी कोई भी विषय हो उसको देखना है तो बारहवें भाव से देखो। तो केतु नजर डाल रहा है तो आदमी उनसे ज़्यादा बातचीत नहीं करता है, उन फिर भी वो लोग उनसे संबंधित जो भी विषय होगा आपका काम पूरा हो जाएगा। सूर्य को देखें आप कहाँ हैं, अगर सूर्य इसका स्वामी होकर यहाँ बैठ जाए, कहना ही क्या, सूर्य एक तो विपरीत राजयोग बना देगा और उच्च का होकर विपरीत राजयोग बना देगा। ऊपर से उसमें केतु की नजर भी पड़ रही है, यानी विदेश भूमि से जबरदस्त फायदा। और क्योंकि ये एजेंडा पूरा कहाँ हो रहा है, ससुराल पक्ष में बैठकर, तो कहीं ना कहीं इसमें डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपके ससुराल पक्ष का भरपूर सपोर्ट रहा है। हो सकता है कोई आपके ब्रदर इन लॉ या आपके ससुराल पक्ष से कोई संबंधी दूरस्थ स्थान में रह रहे हैं, उनसे आपको ज़मीनी फ़ायदा हो गया और केतु की भी दृष्टि यहाँ पड़ रही है, तो इन सारे विषयों में फ़ायदा होता है। आलस से, प्रमाद से बचा रहता है व्यक्ति, क्लियर हो गया। और इस प्रकार के कोई विषय, जेल यात्रा, अवसाद, ये सब उसको परेशान नहीं करेगा। यहीं अगर कहीं बिगड़ जाए राहु तो फिर जेल यात्राएं करवा देता है या जेल का भय रहता है। अब इसमें मैंने एक kundli देखी जहां राहु यहाँ खराब स्थिति में बैठा हुआ था। आ, जैसे ये अग्नि तत्व राशि है और अगर इसी अग्नि तत्व राशि में राहु बैठ जाए तो राहु इस राशि को खराब करेगा। तो कहीं ना कहीं भय रहता है कि यार मैंने गलत काम कुछ ऐसा किया है, मुझे जेल यात्राएं तो ना हो जाएं। कब? राहु की अंतर्दशा महादशा में। लेकिन अगर सूर्य बहुत अच्छी स्थिति में है तो खिल सिर्फ भय रहेगा ऐसा कि कानूनी दांव पेच में मैं उलझ सकता हूँ, लेकिन कभी उलझेगा नहीं, कभी जेल जाएगा नहीं। तो ये आप निर्णय इस प्रकार से ले सकते हैं कि अगर कभी इस भाव में कोई प्लैनेट बैठा है तो वो भय हमेशा बनाए रखेगा, लेकिन कभी उसके दर्शन नहीं करवाएगा। अब ये आप इसको किस एंगल से लेते हैं आप खुद समझ जाइए। ये भी एक नेगेटिव बात ही है कि यार भय क्यों रह रहा है, भय भी नहीं होना चाहिए था। लेकिन उससे बड़ी बात क्या है कि एटलीस्ट चलो भय हो रहा है, गया तो नहीं कभी जेल, क्योंकि घर का मालिक मजबूत स्थिति में है। तो ये आपको जरूर देखना है कि घर में किस प्रकार की टर्मिनोलॉजी बन रही है, किसमें घर में किस प्रकार के कंजंक्शन बन रहे हैं और घर का मालिक किस अवस्था में कहाँ बैठा है। तो कुल मिला के केतु का यहाँ फल अच्छा माना जाता है। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।